जी नमस्कार, CREATORSSUPER30 में आपका स्वागत है। binomial theorem का पार्ट सेवन लेके आ गए। अगर आपने पार्ट सिक्स तक नहीं देखा है तो एक बार वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि यह क्रमबद्ध ज्ञान है। अगर इसके पूर्ण रूप से आपको ज्ञान प्राप्त करना है तो आप हम प्ले स्टोर पर जाइए और Sardarpatelsuper30 डाउनलोड कर लीजिए और क्लास काउंसलिंग टेस्ट, यानी हम आपको 50 मिनट का क्लास देते हैं, 40 मिनट का काउंसलिंग देते हैं और 30 मिनट का टेस्ट देते हैं। या CREATORSSUPER30 के सब, सब्सक्रिप्शन बटन को ले लीजिए, कम से कम सिल्वर वाला बटन को 89 रुपीज में मिलती है और 100% पैसा ये रिफंडेबल है। क्योंकि CREATORSSUPER30 का एक कंसेप्ट है कि आपको हम फ्री एजुकेशन देंगे, मतलब फ्री एजुकेशन देंगे। तो आज तुम्हारे पास जो इंपॉर्टेंट थ्योरम है, इस टॉपिक का नाम है एन इंपॉर्टेंट थ्योरम। इस थ्योरम को गौर से देखो, root under A plus B का होल पावर एन, इसको हम इंटीजर्स प्लस फ्रैक्शनल लिख सकते हैं। यानी यह बात आपको समझने में और ऑड नंबर रहेगा। अब इस पर थोड़ा सा हम रिसर्च कर लेते हैं, तब तुमको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यह फ्रैक्शनल पार्ट है। अब एन का वैल्यू ऑड होगा कि इवन होगा, इसकी जानकारी भी हम तुमको देंगे, लेकिन इससे पहले आपका ज्ञान आपको प्राप्त करना है। यहां पर क्या प्राप्त करना है कि यह फ्रैक्शनल पार्ट है और एक दूसरा फ्रैक्शनल पार्ट है। अगर आप जोड़ते हैं तो आपको f प्लस एफ डैश यानी जीरो से बड़ा या बराबर और टू से छोटा इंटीजर्स क्या है, यानी यहां पर f plus f dash is equal to one, यानी जब जोड़ने की जरूरत पड़ेगा तो वैल्यू वन होगा। क्या होगा? अब इसी चीज को हम घटाने की जरूरत कर दें तो आइए जीरो यहां एफ और एफ डैश, यानी एफ माइनस एफ डैश, यानी f minus f dash is equal to zero, यानी एफ बराबर एफ डैश। यह बात आपने समझ गया है। अब प्रश्न यह उठता है कि सर जी कब हम जोड़ेंगे और कब हम घटाएंगे, ये तरीका भी आप हमको बता दीजिए। तो आपको वहां पर पार्ट टू आपको देखना पड़ेगा और पार्ट टू में हम आपको root under A plus B का एक्सपेंड सिखाए। अगर इसकी पावर हमने टू ले लिया और यहां पर रूट ए माइनस बी इसकी भी पावर टू ले लिया, तो भैया क्या पाएंगे, A plus two root under A B और बी स्क्वायर। इसका हम क्या पाएंगे, A two root under A B B square. यानी इसको हम जोड़ते हैं तो ये ये कट गया, यानी two times A plus B square. अब आपके पास क्या था, ये बात को सीखना जरूरी था। ये वाला था इंटीजर्स प्लस फ्रैक्शनल और ये वाला था एफ डैश, और यहां पर आया two A plus B square. और ये जोड़ने पर अभी रिजल्ट आप जानते हैं कि वन होता है, यानी यहां पर इंटीजर्स का value two A plus B square minus one. यानी यहां पर यह क्लियर हो गया कि इवन नंबर रहेगा, क्या नंबर रहेगा, तो यह दो के मल्टीपल से कम होगा, यानी इंटीग्रल पार्ट इसका ऑड होगा। लेकिन अब हम थोड़ा ऑड पावर लेके भी देख लेते हैं। यहां root under A plus B का होल क्यू लिखते हैं, तो आप क्या पाएंगे, यहां पर आप पाएंगे रूट अंडर ए आई इसका power three plus three root under A का स्क्वायर बी के पावर वन और थ्री रूट अंडर ए का पावर वन बी के स्क्वायर और बी क्यू पाएंगे। और यहां पर root under A minus B का होल क्यू करेंगे तो रूट अंडर ए का क्यू और यहां पर रूट अंडर ए का स्क्वायर बी के और रूट अंडर ए के पावर वन बी के पावर टू और यहां बी क्यू। अगर आपने घटा दिया घटाने से ये आपका कट जाएगा, ये आपका कट जाएगा, यानी 2 times of 3 root under A square B और यहां पर 2 बी क्यू, और इसका घटाने पर ये आपका इंटीजर्स प्लस फ्रैक्शनल था और ये फ्रैक्शनल डैश है, आई 2 का मल्टीपल हो गया और ये वाला वैल्यू 0 है, यानी यहां पर 2m, यानी आपका ऑड रहने पर यहां पर इवन होगा। यानी आईआईटी या दुनिया का कोई भी कंपटीशन, इससे जो प्रश्न पूछा जा सकता है वो क्या-क्या पूछा जा सकता है, बिना कलम लगाए हुए आप जवाब दे सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रैक्शनल पार्ट को भी आप डिफाइन करना सीखें। यह जो एफ का जो उत्पत्ति हुआ है, यह फ्रैक्शनल पार्ट ऐसे है, इसका मतलब होता है एक्स में से ग्रेटेस्ट इंटीजर्स एक्स घटना। और जैसा कि अभी हम बताए हैं कि f प्लस एफ डैश की वैल्यू 1 और f माइनस एफ डैश की वैल्यू 0, यह हम आपको बताए। अब क्वेश्चन की लगातार आपको पास हम क्वेश्चन करना सिखाएंगे। आइए यहां पर हम लोग क्वेश्चन दिखाते हैं और क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। हमें नहीं लगता है कि, कि कोई भी क्वेश्चन करने में स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम होगा। तो आपके पास पहला क्वेश्चन आपके हम स्क्रीन पे है। यहां पर if root under A plus B का होल पावर एन बराबर लिखा हुआ है इंटीजर प्लस ए। यहां पर यह जो आई है यह आपका पॉजिटिव है, एन भी पॉजिटिव है और ऑड है, और एफ के बारे में कहा जा रहा है ये, तो आपको इसका हम रूट अंडर माइनस बी का होल पावर एन करेंगे, रेशनलाइज हो जाएगा, और रेशनलाइज करके यह के बटे दिस दिखाएगा, यानी यहां पर एफ डैश। अब दोनों को मल्टीप्लाई कराएंगे तो ए माइनस बी स्क्वायर का whole power n is equal to integers plus f और एफ डैश होगा। पहला थ्योरम यही है। अब तुम्हारे पास यहां तक में कोई तरह का दिक्कत नहीं हुआ। अब अगला क्वेश्चन दे धनाधन धन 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 बनाना है।
आप बता सकते हैं कि यहां पर five plus two root six का होल पावर एन है और ये ऑड है, तो आपको ऑड के केस में आपको बताया गया है कि ऑड के केस में आपका इंटीग्रल पार्ट क्या होगा। तो यहां पर देखिए उल्टा हुआ है, इसका हम हल करेंगे तो five minus two root six हो जाएगा, इसका होल पावर एन, और एन ऑड है, इसका मतलब यह हुआ कि आपको यहां पर देखिए पांच प्लस टू रूट सिक्स और एन का वैल्यू यहां पर ऑड कह रहा है, ऑड कह रहा है नहीं एक, और यहां पर five minus two root six, यानी जोड़ना पड़ेगा, और जोड़ना पड़ेगा तो एफ प्लस एफ डैश की वैल्यू वन होता है, और ऐसे इसका होता इंटीजर्स प्लस एफ, यानी यहां पर तुम कह सकते हो कि यहां पर टू के मल्टीपल में एक घट जाएगा, यानी यहां पर ऑड रहने पर ये जो आई का जो वैल्यू होगा इंटीग्रल का वो ऑड आ जाएगा। क्या आ जाएगा? ऑड। अगला प्रश्न तुम्हारे पास कह रहा है कि यहां पर फाइव प्लस रूट फाइव यहां इलेवन है, यानी पांच पचे पच्चीस, एक सौ पच्चीस और ग्यारह का करेंगे तो एक सौ इक्कीस यानी चार आ जाएगा। यानी यहां पर तुम्हारे पास क्या करोगे कि इसका पावर इवन कह रहा है, अगर इवन है यहां पर तो उस सिचुएशन में तुम्हारे पास क्या होगा, यहां पर यह बात को तुम्हें जानना है। तो यहां पर तुम्हारे पास ये वाला हमको क्या करना पड़ेगा, यहां पर घटाने की आवश्यकता होगा तब आपका कटेगा, तो यहां पर घटाने पड़ेगा, यानी यहां पर टू के मल्टीपल में आपका जीरो घटेगा, यानी यहां पर टू एम हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके पास आता है जो काफी इजी है, सारे प्रश्न इसके काफी इजी होते हैं। सिक्स रूट सिक्स प्लस चौदह और यहां पर टू एन प्लस वन, गौर से देखिए ये ऑड है, और ऑड के केस में तुम्हें पता है, तो यहां पर तुमको क्या कह रहा है पता है, यह पता तुम्हें करना पड़ेगा। तो यहां पर सिक्स रूट सिक्स माइनस चौदह के पावर टू एन प्लस वन, यानी ऑड के केस में आपका यहां पर सीधे मल्टीप्लाई लेगा, तो ये आपका इंटीजर्स प्लस फ्रैक्शनल है और ये एफ डैश है। आपसे इंटीजर्स प्लस फ्रैक्शनल और एफ डैश का वैल्यू होगा तो यहां पर छह छह छत्तीस गुने छह और चौदह का एक सौ छियानवे।
और इसके पावर टू एन प्लस वन, यानी दो सौ सोलह माइनस एक सौ छियानवे और यहां पर टू एन प्लस वन, यानी बीस के पावर यहां पर टू एन प्लस वन। यह बात आपका क्लियर हो गया। अगला प्रश्न है तुम्हारे पास, क्योंकि जितने प्रश्न है करोगे उतना ही तुम्हारे लिए सही होगा। सेवन प्लस फोर रूट थ्री का यहां होल पावर एन है तो एस प्लस टी है। एस जो है इंटीग्रल को इंडिकेट कर रहा है और टी जो है फ्रैक्शनल पार्ट को इंडिकेट कर रहा है। और यहां पर तुम्हारे पास यानी अगला यहां पर सेवन माइनस फोर रूट थ्री के पावर एन हो जाएगा तो यहां पर टी डैश हो जाएगा। और चूंकि तुमको पता है कि टी प्लस टी डैश की वैल्यू वन होती है, यहां पर यह पता है तुम्हें, यानी यहां पर T dash equal to one minus T लिख सकते हो, यानी यहां पर पीला कलर से लिख देंगे तो हमारा पता चल जाएगा वन माइनस टी, यानी दोनों को हम गुना कर दें तो यानी सेवन प्लस फोर रूट थ्री का होल पावर एन और सेवन माइनस फोर रूट थ्री के पावर एन, तो यहां पर एस प्लस टी और यहां पर वन माइनस टी। अब सत्सत्ते उनचास और चर्चों को सोलह तिया अड़तालीस, इसका पावर एन, तो एस प्लस टी और वन माइनस टी, यानी एस प्लस टी और यहां one minus T is equal to one. यह आपका क्लियर हो गया। अगला प्रश्न है तुम्हारे पास कि एट प्लस थ्री रूट सेवन का whole power n, n belong to natural number, और आपको यहां पर आपको साबित करना है कि x माइनस एक्स स्क्वायर और x greatest integer x is equal to one, और इस x के जगह पर आप एट थ्री प्लस रूट सेवन का होल पावर एन और फ्रैक्शनल पार्ट में अगर लिखेंगे तो यहां ग्रेटेस्ट इंटीजर्स प्लस एन। अब इसको तुमको सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं होगा, यानी यहां पर सॉल्व करोगे तो तुम्हारे पास इंटीजर्स की वैल्यू निकालना है। हमें नहीं लगता है कि कोई स्टूडेंट को इसमें कोई भार होगा, और यह वैल्यू आपका फाइनली यही पूछ रहा है, कॉमन लेंगे तो यहां पर पूछ रहा है greatest integers x plus f multiply f dash, और चूंकि यहां पर जोड़ना पड़ेगा तो यहां एफ प्लस एफ डैश, यहां पर अठी अठी आपका चौसठ हो गया और तीन तिया नौ तिरसठ, यानी वन के पावर एन, यानी इसकी वैल्यू वन हो जाएगा। तो आपने पार्ट सिक्स तक आपने देख लिया है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहें।